दोस्तों राची का JSCA स्टेडियम और किर्केट प्रेमियों के लिए एक बार फिर से सजने वाला है आगामी 27 जन्वरी को भारत और न्यूजिलेंड के बीच T20 अंतरास्टिय मैच का पहला मैच राची के JSCA स्टेडियम में खेला जाएगा जिसके टिकट की बुक की लिए ऑनलाइन और ओफलाइन तरीके से चल रही है अगर आप भी उस मैच को देखने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपको बहुत काम आएगा पूरा देखें इस वीडियो में आपको टिकट खरीदने से लेकर अंदर प्रवेस करके अपने सीट में बैठने तक की सारी जानकारी आपको बताऊंगा आपको बताऊँगा कि आपको कौन सा सामान लेके जाना है, कौन सा सामान लेके नहीं जाना है, क्या-क्या करना है, सारी चीजे बताऊँगा, विडियो को ध्यान से देखें दोस्तों अगामी 27 जनवरी को भारत न्यूजिलेंड के बीच में T20 मुकाबला JCA स्टेडियम में खेला जाएगा, आपने टिकट ब्यूक कर ली होगी, अगर आपने ओफलाइन टिकट लिया है काउंटर से, तो आपको ज़्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा, सीधा आप अस्टेडियम में पहुँच जाएं और अपने गेट के सामने खड़े हो जाएं, लेकिन अगर आपने टिकट ऑनलाइन खरीदा है, तो आपको ऑनलाइन टिकट की एक सौफ्ट कोपी और अपना एक आइडेंटिफ रूफ, आधार कार्ड, वोतर कार्ड, ऐसा साथ लेकर ही अस्टेडियम जाएं, अपने साथ कोई भी सामान ना रखें, यहां तक की मॉबाइल का चारजर, वाटर बोटल, यह सब भी अस्टेडियम के अंदर लेने, इन सब चीजों के साथ अस्टेडियम के अंदर प्रवेस करने नहीं दिया जाता है, तो अपने साथ सिर्फ एक मॉबाइल रखें, और एक पर्स रखें, जिसमें कुछ पैसे हों, इसके अलवा कोई भी सामान लेकर आप अस्टेडियम तक ना पहुँचें, वरना आपको काफी दिकत होगा, आपको अंदर प्रवेस करने नहीं दिया जाएगा, तो सबसे पहले एक आईडी की एक कॉपी, इंट्री पास जो बोलेंगे, वो आप काउंटर में खड़े होकर निकाल लें, इसके बाद टिकट के में ही आपको लिखा रहेगा, विंग लिखा रहेगा, कौन सी विंग में आपका सीट है, और इंट्री गेट कौन से में है, और इनर इंट्री गेट कौन सा ह सब कुछ लिखा रहेगा, seat number और row सब लिखा रहेगा, को उसको पढ़कर उसी gate के सामने जाकर खड़े हो जाना है, उसी wing के gate के सामने, जैसे कि देखें, यह ticket मेरा ticket ही है, आप पुराना ticket है, इसमें देखें, wing, b wing लिख रहा है, तो आपको उसके सामने जाकर खड़े हो जाना अब आपको बताता हूँ, कि अगर आपके पास समय है, तो आप अच्छे तरह से अपने पेट को भर लें, क्योंकि अंदर कुछ भी लेके जाने नहीं दिया जाता है, पानी का बोटल भी आप लेके नहीं जा सकते, और अंदर जो बिखता है, उसको अगर आप खर देंगे, तो आपको काफी महँगा पड़ेगा, यहां तकी बता दूँ, दो समोसे आपको 100 रुपिय में मिलते हैं, और खाने की चीज़े तो आपको मिलेंगे, लेकिन बहुत महँगा है, तो उससे बेटर है कि T20 मुकावला छोटा मैच है, आप अपना पेट भर कर जाएं, और कुछ इस परकार से security clearance के बाद ऐसे अंदर की और जाएंगे, सामने आपको भई भी अस्टेडियम दिखाए देगा और आपका wing दिखाए देगा लिखा हुआ, कि कौन सी wing में आपका seat है, जैसे कि मेरे सामने देख रहेंगे, अगर आपने south east gate से entry लिया है, तो आपको सामने देखेंगे, यहाँ पर A wing दिखाए दे रहा है आपको, और सामने में B wing दिखाए दे रहा है, तो आपके ticket में wing लिखा रहेगा, उस wing में आप चले जाएं, किसी परकार का दिक्कत हो, तो आपको security वाले लोग खड़े रते हैं, उनसे पूछ सकते हैं, वो आपको guide कर देंग आसानी से आप पहुँच जाएंगे, इसके बाद आप देखेंगे कि आपका upper tier में seat है, या lower tier में तो वो भी देख लें, तो आपको सीधे अपने wing तक पहुँच जाना है, जैसे आप वहाँ पहुचेंगे, आपको सीधियां दिखाए देंगी, उन सीधियों में चड़ते ह वे उपर तक चले जाना है, अगर आपका upper tier में है, तो आप चड़ते जाएं और सबसे उपर तक पहुच जाएं, ठीक है, अभी हम उपर चड़ रहे हैं, तो आपको बता दूँ कि आपको बिल्कुल हडबडाना नहीं है, टाइम पर पहुच जाना stadium ताकि आप अच्छे से इंट्री ले सकें और आपको भाग दोर जादा ना करना पड़े, अगर लास्ट मोमेंट में पहुचेंगे stadium के पास, और किसी परकार की दिक्कत हो जाती है, तो फिर आपको बहुत जादा भागना पड़ेगा, इसलिए समय पर पहुचें, काफी समय आपने कम से कम एक के पहले जरूर पहुचें, ताकि आप उस मुद्ली इंटर कर सकें, देखिए इस परकार से आप उपर के और चले जाएंगे, सामने में आपको stadium का नजारा दिखाए देगा, और seat भी दिखाए देगे, देखिए, अब आपको seat में जाकर अपना row और seat number तलास लेना है, सभी के बाद match के सुरो होने का इंतजार करें, और match का आनन्द ले, तो दोस्तों, एक बार मैं फिर से remind करा देता हूं, कि अगर आपने online ticket खरदा है, तो आपको soft copy और एक identity proof लेकर जाना है, ताकि वहाँ पर आप counter से एक अपनी physical ticket की copy प्राप्त कर सकें, जिससे आपको entry मिलेगी, आपको अपना पेट फुल करके जाना है, ताकि आपको अंदर ज्यादा पैसे खर्च करना ना पड़े, अपने साथ कोई भी सामान नहीं रखना है, सिर्फ mobile और कुछ पैसे के अलावा कुछ भी नहीं रखना है, water bottle, hand bag, चोटा bag, बड़ा bag, किसी भी तरह का सामान अंदर ल मिलेगा भी नहीं, मैंने देखा है कि लोग किराये पर अपने hand bag दे रहे थे बाहर, 100 रुपिय, 200 रुपिय आपको ले लेंगे, और जब आप मैच खतम होगा तम निकलेंगे, उस टाइम पे आपको आदमी मिलेगा नहीं, और आपके सामान के गुम होने का पूरा chances रहता है तो आप इन सब बातों का धयान जरूर रखें, वीडियो को दोस्तों में भी share कर दें, जो कोई भी जा रहा हो मैच को देखने के लिए उनको ये सारी चीज़े बता दें, ताकि किसी भी परकार का दिक्कत ना हो, आप आराम से tension free होकर मैच का आनन्द ले सकें, उमीद अब वीडियो पसंद आया होगा, ऐसे वीडियो के लिए हमारे साथ जूने चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें